नवस्कारम बीडियेस दियूस तेलगों के सुस्वागतम भारत के टैलेंट का जीता जागता सबूत है ऐसी ही उपलब्दियों के लिए राष्ट कभी राम धारिशी दिनकर जी ने कहा था मानव मानव जब जोड लगाता है पत्थर पानी बन जाता है भायू और भेनों भारत का टीका करान भियान बहुत ही मानविय और महत्वपूर सिधानतों पर आधारित है जिसे सबसे ज़्यादा जरूरी है उसे सबसे पहले कोरोना का टीका लगेगा जिसे कोरोना संक्रमन का रिक्स्ट सबसे ज़्यादा है उसे पहले टीका लगेगा जो हमारे डॉक्टर्स हैं नर्सेस हैं अस्पताल में सफाई कर्मी हैं मेडिकल पेरा मेडिकल स्टाफ है वो कोरोना की वैक्सिन के सबसे पहले हकदार है चाहे वो सरकारी अस्पताल में हो या फिर प्रावेट में सभी को ये वैक्सिन प्राफिक्ता पर लगेगी इसके बाद उन लोगों को टिका लगाया जाएगा जिन पर जरूरी सेवाओं और देश की रक्षा या कानून ववबस्ता की जिम्मेदारी है जैसे हमारे सुरक्षा बल हो गए पुलीस कर्मी हो गए फायर ब्रिगेड के लोग हो गए सफाई कर्मचारी हो गए इन सभी को ये वैक्सिन प्राफिक्ता पर लगेगी और मैंने जैसा पहले भी कहा है इनकी संख्या करीब करीब तीन करोड होती है इन सभी के वैक्सिनेशन का खर्च भारत सरकार द्वारा उठाया जाएगा साथियों इस टीका करण अभियान की पुक्ता तैयारियों के लिए राज्य सरकारों के सहयोग से देश के कौने कौने में ट्राइल्स किये गए हैं ड्राइ रंस हुए हैं चरण वाले चरण में टीका लगेगा आप कल्पना कर सकते हैं तीस करोर की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश हैं खुद भारत चीन और अमेरिका और कोई भी देश ऐसा नहीं है जिनकी आबादी इनसे जदा हो इसलिए भारत का टीका करन अभ्यान इतना बड़ा है और इसलिए यह भ्यान भारत के सामर्थ को दिखाता है और मैं देश वाजियों को एक और बात कहना चाहता हूँ हमारे वैज्ञानिक हमारे एक्सपर्स जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सिन की सुरक्षा और प्रभाव को लेकर आस्वस्त हुए तभी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है इसलिए देश वाजियों को किसी भी तरह के प्रपेगंडा अफ्वाएं दूस प्रचार से बचकर रहना है साथियों भारत के वैक्सिन वैज्ञानिक हमारा मेडिकल सिस्टिम भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में बहुत विश्वस नेता है और पहले से हैं हमने ये विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है मेरे प्यारे देश वाजियों हर हिंदुस्तान इस बात का गर्ब करेगा कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को जो जीवन रक्षक ठीके लगते हैं वो भारत में ही बनते हैं भारत की सक्त वैज्ञानिक पक्रियाओं से ही होकर के गुजरते हैं भारत के वैज्ञानिकों को और वैक्सिन से जुड़ी हमारी विससग्यता पर दुनिया का इविश्वास मेड इन इंडिया करोना वैक्सिन में और मजबुद होने वाला है इसकी कुछ और खास बाते हैं जो आज मैं देश्वास्चों को जुरूर बताना चाहता हूं यह भारतिये बंद रखना असंबल है इसका हम एसास था और यहां तो देश में सब कुछ बंद होने जा रहा लोगडाउन होने जा रहा था इसका लोगों की रोजी रोटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा अर्थ व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका आकलन भी हमारे सामने था लेकिन देश ने जान है तो जहान है के मंतर पर चलते हुए प्रत्य भारत्य का जीवन बचाने को सरवोच प्राठ्विक्ता दी और हम सभी ने ये देखा है कि कैसे तुनंत ही पुरा देश पुरा समाज इस भावना के साथ खड़ा हो गया अनेकों बार छोटी छोटी लेकिन महत्वपण चीजों की जानकारी देने के लिए मैंने भी अनेक बार देश वासियों के साथ सीधा समबात किया एक तरफ जहां गरीबों को मुप्त भोजन की ववत्ता की गई तो वहीं दूद, सब्जी, राशन, गैस, दवा ऐसी जरूरी चीजों की सुचारू आपरती सुनिशित की गई देश में ववस्ताएं ठीक से चले, इसके लिए ग्रहमंतावे ने 24 बाइ 7 कंट्रोल डूम सुरू किया जिस पर हजारों कॉल्स का जवाब दिया गया, लोकों को समाधान दिया गया साथ क्यों कोरोना के विरूत इस लड़ाई में हमने कदम कदम पर दुनिया के सामने उदाहरन प्रस्तुत किया है ऐसे समय में जब कुछ देशों ने अपने नागरिकों को चीन में बढ़ते कोरोना के बीच छोड़ दिया था तब भारत चीन में फसे हर भारतियों को वापस लेकर आया हरति भारत के ही नहीं हम कई दूसरे देशों के नागरिकों को भी वहां से वापस निकाल करके लाए कुरुना काल में वंदे भारत मिशन के तहत 35 लाग से जादा भारतियों को विदेशों से भारत लाया गया मुझे आध है एक देश में जब भारतियों को टेश करने के लिए मशीना कम पढ़ रही थी इन तड़ी तो इवारतिलू समाप्तम नमस्कारम झाल